कर दोस्तों कमपर्शन अकडमी की यूटूब पोटल पर आपका स्वागत है उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की पढ़ाई भी चल रही होगे अच्छे से कल जो वीडियो लेक्ष्यर आपको दिया गया मार्क स्वाद पर उम्मीद करते ह कि आप सभी लोगों ने देख लिया होगा और उस पर अधाहित रात में नो बजे लाइफ का अक्छा भी कराई गई उसे भी आप लोगों ने देखा तो अब अगर मार्क स्वाद से प्रस्न आता है तो मेरे खाल से आपका प्रस्न छूटेगा नहीं और कॉंसेप्ट भी आ अजना फाइदा आपको मिल रहा है आज के लेक्चर में हम लोग बात करने जा रहे हैं मनोविश्लेशन वाद और Hindi साहित देखे और plats यह मनोविश्लेशन वाद यह सबकार बढ़ा बढ़ेगे यह वीचारिक धारा तो आप पढ़ेंगे लेकिन उसका प्रभाव हिंदी साहित्य में कहा है यह हिंदी साहित्य में उसका असर किस प्रकार से दिखता है तो जब आप इसे जोड़कर हिंदी साहित के साथ जोड़कर पढ़ लेते हैं तो आपका पूरा का पूरा कॉंसेप्ट किलियर हो जाता है और इस पर आने वाले जो प्रश्ण होते हैं उन्हें भी आप आराम से कर सकते हैं तो आईए सुरू करते हैं मनोविशलेशन वाद मनोविशलेशन वाद जिसके प्रावर्टक सिग्मन फ्रायड है जिनका जन्म 1856 में हुआ इनका द्यहांत 1949 में मनोविशलेशन वाद के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं और फिर आगे हम लोग विश्द्रित में बढ़ते है कि सिग्मन फ्रायड के द्वारा कि प्रतिपादित यह सिद्धान फ्रायड वाद के नाम से भी जाना जाता था पहले कि बाद में मनों विश्लेशन वाद नाम रखा गया देखे मनों विश्लेशन मनों मन से बना है मनों किसका विश्लेशन मन का विश्लेशन तो मनों विशलेशन का अर्थ है मानों मन का विशलेशन और वाद क्या कोई भी वाद क्या होती है पद्धती होती है तो मानों मन के विशलेशन की यह पद्धती है जो कि सिग्मन फ्रायड के द्वारा प्रारंभ की गई उन्होंने काब, कला, दर्शन, धर्म, समाज, विज्ञान आधी के बारे में मनों विशलेशन, सास्र की मानिताओं के आधार पर नई मानिताय प्रस्तुत की उनके इन सिध्धान्तों ने पास्सात और भारती विद्वानों का ध्यान अपनी और आकर सिथ किया और धीरे धीरे उनकी गणना आलोचना जगत के प्रभावसाली आचारियों में होने लगी जब आलोचना की बात करते हैं यहां पर मैंने आपको आलोचना शब्द एक बताया वैसे आपने उपन्यास में तो पढ़ा ही होगा लेकिन अगर आलोचना में बात करें तो आलोचना में आचार रामचंद सुक्ल में भी आपको देखने को थोड़ा बहुत मिल जाएगा लेकिन सर्ब प्रमुख अगर हम लोग आलोचक देखें तो डॉक्टर नगेंद्र है डॉक्टर नगेंद्र पर सिग्मन फ्रायड का अस इस देखने को मिलेगा तो नाट्टरन अगेंद की एक रचनऊ है अपनों को पता होगा साइड काब में बिंब करब में दी को तहेट का ओना बिम्ब जो रचना है डॉक्टर नगेंद्र की जो अलोचनात्मक रचना है उसमें आपको देखने को मिलेगी लेकिन मनो विश्लेशनवाद जो हम लोग करने जा रहे हैं उसमें आप देखेंगे कि सिगमन फ्रायड ने मानो मस्तिस्क के तीन भाग बताया उन्होंने चेतन और अर्ध चेतन इस पर विश्लित चर्चा भी हम लोग आगे करेंगे मनो विश्लेशनवाद के दूसरे प्रमुक अगर हम देखें तो दूसरे प्रमुक इसमें जो विद्वान है वो है एडलर जिनका जन्म 1870 में हुआ और देहां 1927 में हुआ इन्होंने काम वृत्ति से अधिक महत्तो अहम को दिया है काम वृत्ति को सबसे अधिक महत्तो किस ने दिया था तो सबसे अधिक महत्तो सिग्मंड श्रायड ने काम वृत्ति को दिया था लेकिन काम वृत्ति से अधिक महत्तो अहम को देने वाले विद्वान है एडलर अभी विस्तित चर्चा इनक तबान्त 1961 में हए यह दोने ब्ट विकल्ब दिया कल की लाइव कख्छा में मैंने यह प्रश्ण पूछा था कई लोगोंने गलत भी किया था यह तो मैंने विकल्प दिया था फ्रायर्ड यह एडलर या जूंग और एडलर मिलकर याद होगा आपको अगर आपने लाइब कप्षा ज्वाइन किया था या लाइब कप्षा में रहे होंगे तो आपको याद होगा मनोविसलेशन वाद का सिध्धान्त बीशवी सदी का एक महत पूर्ण सिध्धान्त है जिसने साहित और कला की दुनिया पर भी व्यापक परभाव डाला कला के छेत्र में दारावाद या डाडावाद अतियता अर्थवाद जैसे आंदोलनों के मनुविसलेशन वाद से प्रणा मिली मनुविसलेशन वाद को समझने से पहले हमको फ्रायड को समझना होगा कि किसी भी व्यक्ति के सिध्धांत को अगर आपको समझना है तो उस व्यक्ति के व्यक्तित को समझना चाहिए जब व्यक्ति का व्यक्तित तो समझ में आ जाएगा उसकी विचारधारा समझ में आ जाएगी तो उसका सिध्धांत भी समझ म आजाएगा बच्चन सिंग को पढ़ना है तो उनके विचार जानिए डॉक्टर नगेंद्र को पढ़ना है तो उनके विचार जानिए इलाचन जोसी को पढ़ना है तो उनके विचार जानिए जब इनके विचार आपके समझ में आ जाएंगे तो उनकी रचनाएं आपके समझ में आ जाएंगी थोड़ा साग अगर पढ़ेंगे तो भी परिक्षा में आपका प्राश्म नहीं छूटेगा ठीक उसी तरीके से अगर हमको मानो विचलेशन वाद पढ़ना है तो सबसे पहले फ्रायड को पढ़ना होगा फ्रायड के सिध्धांतों को समझना होगा तो फ्रा प्रानो व्यक्ति के सिल्पी करण की प्रक्रिया के लिए फ्रायड ने तीन तत्तों को सुईकारा इदम अहम और अत्ति अहम अब इसमें इदम क्या है इदम एक प्रकार की उर्जा है जो कार प्रतिवर्थी के लिए और विनम्रों को निराकरण करती है यह तनाव मुकती में सहायक है जो इदम है और इसेलिए आप खुँच सोचिए कि जो तनाव मुकती में सहायक हो उसे क्या कहेंगे उसे कहा जायगा dead सिध्धान तो इदम को कहा गया है सुख का सिध्धान अब बात करते एहम का एहम का विकास के संग्या प्राप्ति तथा बाउधिक विकास के साथ साथ परिवारिक के संपर्क से होता है और यह इदम को विवस्थित करता है जो सुख का सिध्धान्त है उसी को विवस्थित करता है कौन एहम इसके साथ जो एहम है यह इदम के परितोस के लिए रास्ता बनाता है और इसलिए इसे कहा गया कि यह वास्तबिक सिध्धान्त है अहम को कहा गया कि वास्तविक सिध्धान्त है और अति अहम की अगर बात करें तो अति अहम एक ऐसी वृत्ति है जिस पर अहम आदर्स तथा विवेक का नियंत्रण करता है र और इसलिए अति अहम को कहा गया आदर्स वादी सिध्धान्त तो आपने देखा तो अहमugesक्तित का सिलपी कर्ण के लिए उन्होंने तीन तथमाना इदम अहम और अचिया हम इदम को सुख का सिध्धान्त कहा गया क्यों कहा गया वह को देखा अहम को वास्तविक सिध्धान्त कहा गया क्यों कहा गया यह आपने देखा अति अहम को आधरस्वादी सिध्धान्त कहा गया क्यों कहा गया यह भी आपने देखा अब इसके बाद कि मन के अस्तर की बात करते हैं मन के अस्तर देखे फ्रायर ने मन के तीन अस्तरों की चर्चा किये कितने अस्तरों की तीन तीन कौन-कौन से मैंने अभी प्रारम में आपको बताया था कि विस्तित अभी हम लोग बात करेंगे चेतन अचेतन अर्धचेतन देखें जब वित्यात्मक उर्जा प्रवल होती है और उतेजित मन अपनी भावनाओं को व्यक्थ करता है जो उतेजित मन हैए उतेजित मन अपनी भावनाओं को व्यप्त करता है तब यह मन का जो अस्तर होता है वो कहलाता चेतन समझ में आ गए चेतन क्या है जब उत्तेजित मन अपनी भावनाओं को व्यप्त करता है तब मन का अस्तर चेतन कहलाता है लेकिन जब व्रित्यात्मक उर्जा अहम या अति अहम के कारण अहम आप समझ गए आधर स्वादी जो मैंने भी आपको पढ़ाया अहम या अत्ति अहम के कारण सफल नहीं हो पाती तब जो भावनाएं होती हो क्या होती है भावनाएं कुंठित होकर मन के जिस अस्तर में एकत्रित हो जाती है उसे कहते हैं अचेतन यानि आप कोई काम करना चाहते हैं आपका परिवार है परिवार में आप देखने हर तरीके के खुशाली है सब कुछ है लेकिन आप ऐसा काम करना चाहते हैं जो सभी के लिए अच्छा हो लेकिन किसी कारण मंन से आम को दबाकर रखना पर और किसी कारण से तरहते हैं तो जहां पर जिस अस्तर पर मन में एकत्रित होती उससे से करे अचेतन फ़स्था ओर अगर उतिजत मन अपनी भालों को व्यक्त कर देता थो चेटन अस्तर है और नहीं व्यक्त कर पाता तो उसे कटे eigenlijk है अब अर्ध चेतन क्या है कि व्यक्ति की अधिकांश भावनाएं और मनों विकार condition में ही दबे रहते हैं कि कहां दबे रहते हैं अचेतन में दबे रहते हैं और अर्ध चेतन चेतन का ही एक रूप है कुछ भावनाएं व्यक्त कर पाते हैं कुछ नहीं व्यक्त कर पाते हैं तो यह हो जाएगा आपका अर्ध चेतन अब बात करते हैं काम संबंधी द्रिष्टी कौ काम संबंधी द्रिष्टी कोण क्या है कि देखें फ्रायड के मनुविश्लेशन वाद का सबसे अधिक और सबसे महत्पूर सिध्धान्त काम सिध्धान्त है सबसे महत्पूर सिध्धान्त कौन सा सिध्धान्त है तो काम सिध्धान्त है ध्यान लखिएगा बहुत ही महत्पूर सिध्धान्त है काम सिध्धान्त काम चेतना क्योंकि जब हिंदी साहित में आप पढ़ेंगे अगे जी को तो अगे का जो उपन्यास है अग्गे का जो उपण्यास है सेखर एक जीवनी सेखर एक जीवनी में जो पात्र सेखर है उसमें आप देखेंगे कि कामचेत्ना के शिद्धान्त की जलक सेखर में मिलेगा सेखर एक जीवनी में सेखर में आपको मिलेगा जैनेंद्र के बारे में पढ़ेंगे आप वहां देखेंगे मनों विस्ट्रेशन कारियून का जो उपन्यास है उसमें भी बहुत सारी चीजें आपको वहां पर भी कामचेतना मिलेगा कि फ्रायट ने तो खुद कहा है कि धर्म अर्थ काम ध्याम रखिएगा धर्म अर्थ काम साहित और संस्कृति की मूल प्रेड़ा काम बृत्ति है कि अगर कॉपी पहने तो लिग भी सकते हैं आप धर्म अर्थ काम साहित और संस्कृति की मूल प्रेड़ा काम बृत्ति है किस ने कहा है फ्रायड ने कहा है इतना ही नहीं आप देखेंगे तो फ्रायड ने कहा है उन्होंने काम वासना को महत्तो दिया है सबसे अधिक महत्तो किसे दिया है तो उनका जो काम संबन्धे द्रिश्टिकोन है उसको सबसे अधिक महत्तो दिया है काम वासना को महत्तो परदान किया है फ्राइड के कुंठाओं के आधार पर आप देखेंगे हिंदी साहित के जो लेखक हैं वो फ्राइड के पुंठाओं के आधार पर मनुस की दमित वासनाओं पुंठाओं कांवरितियों एहम दम्भ और हीन भावना आदिका चित्रण करके हिंदी उपन्यास में व्यक्ति का ऐसा रूप प्रसुत किया जिससे वह मंत्रिक चबी देख सकता है घर उतसाहित में अभी आगे आएंगे तो आपको बताएंगे अभी काम संबंदी यहां द्रिश्टिकोण इनका देखते हैं तो फ्राइड के मनों विश्लेशन वात का सबसे अधिक महत्तपूर्ण सिध्धान काम सिध्धान थे वह काम को जीव को कि रचार प्रकार की कामवासना है मानते हैं Bier गदागत लैंग 14 जननिंदरीगत अ है कि यह चार प्रकार के कामवासना ठेएड ने माना है तो देखें फ्राइड यह मानते हैं वाठ शिशू को जो सिशू है जो भच्या होता है जो बच्क है शिशु है शिशु को प्रारंभ से ही काम मूलक मानता है फ्रायड क्या मानते हैं काम मूलक इतना ही नहीं तेरह वर्ष की अवस्था में उसकी रती एक्छाएं बल्वती हो जाती हैं उसकी जो रती यानि प्रेम मा के प्रतिप्रेम भाई भैनों के प्रतिप्रेम पिता के प्रतिप्रेम तो रती एक्छाएं बल्वती हो जाती हैं कब तेरह वर्ष की अवस्था में यह फ्रायड का मा काम वासना है व theor लेकिन अहिए यह अभी मैंने आपको बताया जो अभी मैने आपको आपको मानविय व्यक्तित के सिल्पी κα्रन में तीन souvent आपको वे सुख का सिध्धान्त वास्तभी सिधान्त आदर्सवादी सिध्धान्त यानि इत्व महम और है इसके कारण वह काम वासना जो होती है वह कैसी हो जाएगी संयमीत हो जाती है और इसे संदर्व में एक प्रशन पूछा गया था साथ 2019 में पूछा गया था इडिपस ग्रंती और कॉंस्ट्रेक्शन ग्रंथी याद होगा आपको इडिपस ग्रंथी यानि विसम लिंगी के प्रति कामेक्षा और सम लिंगी के प्रति इरिश्या पैदा करती इडिपस ग्रंथी और जो कॉंट्रेक्षन गरंती होती है उसे मनोग्रंथी कहा जाता है और इस मनोग्रंथी का विकास पूढ योवन के समय होती है तो खेर उससे उतना जादा जाने की जरूरत नहीं है अब दमित वासनाये और साहित ये दमित वासनाये क्या है और साहित से इसका क्या संबंध है देखें काम की वृत्ति मानों में जन्म काल से ही होती है ये मानों की मूल और सक्तिसाली प्रविर्ति मानी गई है फ्रायड ने इस वृत्ति को मानों के सभी क्रिया व्यापारों का मूल माना है लेकिन सामाजिक औरोधों और मानसिक चिंताओं के कारण काम की वृत्ति लगातार दब जाती है इसको फ्रायड ने दमित वासनाय कहा दमित क्यों दमित वासनाय यानि दबी हुई वासनाय जो है वो क्यों दब जाती है सामाजिक औरोधों और मानसिक चिंताओं के कारण जो काम की वृत्ति है वो दब जाती है और उसी को यह जाता है दमित वासनाएं को कि जब Nao कि पूर्ती नहीं होती तब उन्हें दबाया जाता है और duckbird और ये दमित वासनाय AI जाकर बैड़ जाती है चेतर अचेत बनकर मनुस को पाप कर्मों की और धकलती है लेकिन जब यह दमित वासना उदात रूप में प्रकट होती है तो वे कला साहित धर्म और संस्कृति का रूप धारण कर लेती है कोई ऐसी दमित वासना आपके अंदर है कि कि अगर आप उसको बाहर नहीं निकाल को कहते नहीं कि किसी से अगर कह दीजिए तो आपके मन का बोज़ हलका हो जाएगा कहते हैं तो अगर नहीं कहते हैं और वह दमित वासना आपके अंदर पड़ी हुई ए चेतना वस्ता में तो धीरे जिरे आपको क्या बना देगी मांसिक रोगी बना देगी मांसिक विकार बनेगा और मांसिक विकार बनकर आपको पाप कर्मों की ओर धके लेगा जो कामवासना है अगर उसको दबा कर रखा गया यह यह काद्व के रूप में प्रकट हो जाएगी कला के रूप में साहित के रूप में धर्म के रूप में संस्कृति का रूप धारन कर लेगी तो काल जुंग जो थे वो फ्रायड के मत से जो यह मत है इस मत से सहमत है लेकिन एडलर ने कि व्यक्तित निर्मार के स्रेष्ट तत्त्त और हीन भावना की चर्चा की है एडलर को जो फ्रायड का काम सिध्धान्त है वो मानने नहीं है एडलर फ्रायड के इस काम सिध्धान्त को नहीं मानते हैं उनका कहना है कि मानों के विकास मानों के विकास में सामाजिक सक्तियों का योगदान है वे एहम को जीवन का मूल केम्र मांते हैं लेकिन एडलर का कहना है कि प्रत्यक व्यक्ति नीचे से ऊपर उठने का प्रयास करता है और इसी को वह स्रेश्ट थत्तो की संग्या देते हैं इसी के साथ ही एडलर मनुस के विकास का आधारहीन भावना को मानते हैं क्योंकि मनुस्ष पास्यक्त है यसे पाने का वप्रयास करता हैट पहेँ उसके बाद करते है कलात्मक्स भानलंकि की स्थ्यों आइक की कलपना दिवा स्वापन है किसके अनुसा तो कभी की कलपना क्या है दिवा प्रस्ट वाद क्या है यह नहीं समझ में आता है इससे प्रस्ट परिक्षा में मेरे गलत हो जाते ऐसा बिलकुल भी न सोचे एक पॉइंट समझते चले मैं गारंटी के साथ कहता हुआ की एक भी प्रस्ट परिक्षा में घलत नहीं होगा कि समझे की कोशिस करिए और फिर देखिए इतने साधारल सब जो सब्दों में आपको समझाया जा रहा है मुझे लगता है कि एक एक सब्द आपके समझ में आ जाएंगे लेकिन कोशिस करिए तो कल्पना साहित्य स्रिजन की तैथ हमने देखा कि फ्रायड ने कहा कि कभी की कल्पना क्या है दिवासवपन है दिवासवपन तो समझ रहे होंगे उनका मानना है फ्रायड के यह मानना है कि कभी जो होता है कभी भी बच्चों की तरह अतिकल्पना का जगत बनाता है उसमें यथार्थता नहीं होती लेकिन वो उसे यथार्थता से सुसोबित करना चाहता है और इसका परिणाम यह होता है कि बहुत से ऐसे भाव हैं जो मूलता है दुखद होते हैं कभी की कल्पना के कारण वे दर्सकों और स्रोताओं को आनंद परदान करते हैं फ्राइड ने यह कहा है कि बच्चा वयस्क होने पर भले ही अपनी बाल्यावस्थाओं की क्रिडाओं को छोड़ दे लेकिन एक लंबे काल के बाद उसकी इसमिर्ति में सैसो कालिन क्रिडाओं और उससे उत्वपन होने वाला आनंद बराबर बना रहता है आज भी आप अपने उपर सोचिए कभी कभी जरूर बैठते होंगे तो सोचते होंगे या बच्चों को खेलते देखते होंगे तो सोचते होंगे कि मैं भी बच्चपन में ऐसे था यह खेल खेलता था ऐसे करता था वाइसे करता था तो सारी जो क्रिडाय है बाल लवस्था की वह याद रहती है और इसका कारण यह है कि मानो जिस आनंद का उपभोग जीवन में एक बार कर लेता है उसे वो सरलता से त्याग नहीं सकता बच्चे और वयस्क बच्चे और जो वयस्क मनुस्य हैं उनमें अंतर यही है कि बच्चे अपनी केडाओं को गुर्जरों से छिपाते नहीं है लेकिन वयस्क अपने कलपना चित्रों को दूसरे से छिपाने का परियास करते हैं मन तो आप का भी होता होगा बच्चों के साथ किच लो खेला जायाँ ऐसे खेले लेकिन नहीं आप नहीं खेल पाते हैं आप अपनी इच्छा नहीं व्यक्ति कर पाते हैं कि भी बच्चा क्या सोचेगा तो जो बच्चे होते हैं वो अपनी कल्पना को नहीं चीपा पाते हैं और जो वैस्क होते हैं अपनी कल्पना चित्रों को दूसरे से चीपाने का प्रयास करते हैं और तो вес Fr. और ने दीवास्वपन द्रश्टाओं इसे को दीवास्वपन ने कहा है कि कभी की कल्पना क्या दीवास्वपन है मैं और इसलिए वैं कभी को यह साहित्यकार को दो कोटियों में विभक्त करते हैं कहते एक उस प्रकार का कभी ऐसे कभी जो प्राचीन साहित्य कारों द्वारा प्रस्तुत लोग स्व्यक्रित्ष सामगरी को ग्रहल करके। साहित्यर्माण करता है। दूसरा ऐसा कभी? जो अपने साहित्य की सवयम उद्भावना करते हैं, दिवा श्वपन, दरिष्टाग कहलते हैं, यह दो प्रकार के कभी होते हैं यह कहा गया किस के दोरा फ्रायड के दोरा उन्होंने कहा कि दिवा स्वपनी की अभिवयक्ति ही काब्व है यहांनि फ्रायर्ड ने कभी कल्पना को दीवा शुपन कहा और कहा दीवा सुपन की अभिविक्ति ही काब्ब है उनका ये मानना है कि व्यक्ति अपने काम मूल दीवा सुपनों को दूसरे से छिपाने का प्रियास करता है लेकिन वो सफल नहीं हो पाता वो सफल नहीं हो पाता दिवा स्वपन के जो कभी है कभियों की यही अनिवारिता उनको कभी बनाती है इसी के फलसुरूप काभ्य का काभ्या साहित का निर्माण कलाकार करते हैं सखाल मांनते हैं इन दिवा स्वपनों के अध्यन से हम उन समस्याओं की और बढ़ सकते हैं जो कल्पना परधान साहित्पे से जुड़ी है ह। कि आगे उन्होंने कहा कि कलाकार की प्रविर्ति अंतर मुखी होती है यह फ्रायड का मानना है कि कलाकार की जो प्रविर्ति होती है वो कैसी होती है अंतर मुखी होती है तो उपरोक्त जितने भी पॉइंट हम लोगों ने देखे उससे कह सकते हैं कि फ्रायड के मनोवज्यानि शैस्विय दमित काम्रित्ती और इस काम्रित्ती की सक्ति को वे लिवीडो कहते हैं इसी कारण इनकी विचारधारा का आलोज को ने विरोध किया फ्राइड की यह मानसिक्ता एडीपस कुंठा से प्रभावित है अभी मैंने एडीपस कुंठा क्या है एडीपस गरंती क्या है मैंने आपको मताया। इडीपस और कॉंट्efस मैंने आपको बताया। इडीपस बच्चों में कम होती तुन मैंने आपको अब करते हैं धूसरे प्रमुक्र विद्वान कारल जुंग की जिनका जन्मद ठारह सोपजप्छतर में हुआ औरhydra 1961 में हुआ इन्हों ने काम सब्द को मानो जीवन की मूल प्रविर्ति माना है और जीवन के सभी क्रिया कलापों को प्रड़ादायक सक्ति माना है इस संबंद में वो कहते हैं कि आरंभ में काम का वेग आरंभ गत होता है बाद में रती गत यवनावस्था आते ही व्यक्ति अपने जीवन में खालीपन अरुभो करने लगता है लेकिन काम अपने उद्देश की और निरंतर गतिमान रहता है जुम ने इसकी दसाय मानी है जो दो दसाय है वह अंतर मुखी परवाह और बहर मुखी परवाह इससे पहले आपने देखा कि केवल अंतर मुखी परवाह माना गया है इससे पहले आपने देखा कि क्योवल अंतर मुखी फ्रायट के दौरा माना गया यहां पर अंतर मुखी और बहर मुखी दोनों माना गया अंतर मुखी परवाह के तहत क्या होगा काल जुंग के तहत हम देखें तो अंतरमुखी परवाह में इन्हों ने कहा कि इस वृत्ति के कारण इस अंतरमुखी परवाह के कारण व्यक्ति भाबुक होता है पलायनवादी होता है और लचीला बन जाता है इस अंतरमुखी परवाह के द्वारा और बहिर मुखी प्रवाह के द्वारा इस चेतना के कारण व्यक्ति में साहस तथा कर्म चेतना का संचरण होता है और वो कर्म नत होकर निरंतर आगे बढ़ना चाहता है तो जुंग की मानिताय जो है वह आप देख रहे हैं कि फ्रायड से कई तत्यों पर अलग थलग देखने को मिलती है फ्रायड के सिस एडलर ने काम की जगए अहम को मुख्य माना है और जुंग ने दोनों को एक साथ रखा काम और अहम को जुंग के अनुसार मनुसिक की स्मिर्थिया मांसिक कारव्यापार को चेतन मन में एकत्र नहीं रख पाती और उए अचेतन में चली जाती है अचेतन मन में धमित रहने वाली अनुभूतिया इस्मिर्थिया यों विचार एहम को सुईकारे नहीं हो पाते परणामता वहां भय आसंका मृत्य जैसे इस्थित्यां उत्पन हो जाती है जिससे मनुसे का मन प्रभावित होता है अब तीस ने विद्वान की बात करेंगे अल्फ्रेड एडलर की जिनका जन्म 1870 में हुआ और देहान 1937 में हुआ अल्फ्रेड एडलर मनोविस्लेशन वाद का विवेचन करने वालों में एडलर का विशेश महत्तो है वह नौ साल तक फ्रायड इस्कूल के चेर्मेन बने रहे लेकिन 1911 में इन्होंने अलग इस्कूल की स्थापना की इनके चरित्र में व्यक्ति निर्मान स्रेश्ट तत्त्य की भावना और हीन भावना का विशेश महत्तो है कि सबसे पहले अगर हम व्यक्तित्य निर्मान की बात करें तो फ्रायड के समान एडलर मानों विकास में दैवी सक्तियों को नकारते हैं कि दैवी सक्तियों को नकारते हैं कते नहीं मानों के विकास में दैवी सक्ति नहीं है कोई दैवी सक्ति नहीं है जो मानों के विकास में वो योगदान करें उसके अस्थान पर मानते हैं कि सामाजिक सक्ती हैं सामाजिक सक्ती मानों के विकास में अहम भूमिका निवाती है ना कि दैवी सक्ती एडलर ने फ्रायड के काम सिध्धान्त को भी आस्विकार कर दिया एडलर ने फ्रायड का समर्थन एक जगे पर किया व्यक्तित निर्माण में व्यक्तित निर्माण में बाले काल के महत्त को स्विकार किया है लेकिन एडलर का सबसे अधिध्यान सामाजिक सक्तियों की और रहा दैनिक सक्तियों की और नहीं फ्राइड ने काम को जीवन का मूल केंद्र माना है वही एडलर ने अहम को महतो दिया है प्राइड का मानना था कि मांसिक रोगों का कारण काम होता है लेकिन एडलर ने इसका कारण अहम को माना है यानि एडलर का कहने का मतलब यह है कि अहम की तोष्टी होने पर बहुत से मांसिक रोगों से छुटकारा पाया जा सकता है वहीं स्रेश्ट तत्तो की भावना की अगर बात करें तो इससे पहले आपने फ्रायड को पढ़ा फ्रायड जीवन की सभी गतिविधियों में मूल काम को सुईकार करते हैं लेकिन यहाँ पर अगर हम एडलर की बात करें जो कि कर रहे हैं एडलर का कहना है कि स्रेश्ट तत्तो प्राप्ति का लक्ष ही मानों की क्रिया का मूल है यह किस ने कहा एडलर ने कहा देखिए यहाँ पर केवल पॉइंट दिया गया लेकिन अगर आप समझते चलेंगे तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा मनुसे जिस उद्देश के लिए प्रत्न सील है वह उत्तिक्रिष्टा या स्रेश्टत तो ही है और इसी में पूर्व विकास गुण संपन्नता और आत्म अनुभूती की भावना विद्दमान है आप परिश्टा में सफल होने के लिए इसी उद्देश से आप प्रत्न सील है तो आप खुद देखिए कि आप जिस उद्देश के लिए प्रत्न सील है वो क्या है वो तो स्रेष्ट तत्व ही है अगर स्रेष्ट तत्व ना होता आप उसे स्रेष्ट ना मानते तो आप प्रयत्नसील ना होते और अगर स्रेष्ट तत्व मानते हैं तो आप जानते हैं कि इसी में पूर्व विकास गुर्ण संपन्ता और आत्म अन्भूती की भावना विद्द का स्रेश्ट की भावना यही है धार सिसु के उपर का कि सिसु पहले सारी रीग विकास प्राप्त प्राप्त डिक विकास है मानों का सामाजिक तथा क्विकास पा नहीं होती है वो हमारे जीवन का आधार भूत तत्त है यानि कहने का मनलब लालसा कह सकते हैं आपके पास आज अगर आप कमा रहें 30,000 रुपे महीने तो फिर उससे आप संतुष नहीं होंगे अब और उससे जाने की लालसा आपके अंदर होगे चलिए ठीक है अगर हम 35,000 कमाएं तो हमको और अच्छा होगा आप 35,000 कमाने लगे फिर भी ओलालसा खतम नहीं होगी और उपर बढ़ने के लिए सोचते हैं 50,000 कमाएं पर बंत तो अच्छा होगा पचास जार भी पाने लगते हैं कुछ दिन बाद उससे भी महभंग होता है और कहते नहीं अगर हम 75,000 कमाएं तो मानना है किसका एडूर का स्रेष्ट तत्त्यों की भावना यहीं है मेरे खयाल से आप समझ गए होगे अब बात करते हीं भावुना की समस्य कहां से आ गई स्रेश्टत्त्त की भावना बताया ठीक उसी तरीके से जो नहीं है उसी को पाने के लिए प्रत्न करता है अच्छमता के कारण अगर आप उसमें सक्छम नहीं है अच्छमता के कारण व्यक्ति का अहम आहत हो जाता है गलेरी का आपने सुना होगा अंगूर खटिए है जब नहीं पहूँच पाती है तो क्या कहती है ऑढ़ुद खटिए है याजी अच्छमता है उसके और जब अच्छमता के कारण आप उस चीज को जिस चीज को प्राप्त करना चाहते हैं आप उसमें सक्षम नहीं है आपके अंदर अच्छमता है आप नहीं पहुंच पाते हैं तो क्या होगा आपके अंदर हीन भावना पैदा होगी उस वस्तू के प्रति हीन भावना पैदा ह तो अच्छंता के करण व्यक्ति का अहम आहत हो जाता है और उसके छतपूर्ती के लिए वह प्रेत्न सील हो जाता है तो एडलर ने यह चीज़ स्विकारा है कि मानो मन की समस्त क्रियाओं का आधार हींता की भावना है और जब हिंता की भावना उग्र रूप धारण कर लेती है तब मनुस्त अपने आपको दूसरों की अपेक्छा कमजोर और हीन समझने लगता है जिससे उसके मन में स्रेष्ट तत्त आने की एस्परधा उत्पन होती है और यही एस्परधा उसे हीन भावना से मुक्द करने की प्रणा देती है तो मेरे ख्याल से आप हीन भावना भी समझ गये होंगे स्रेष्ट तत्त की भावना भी समझ गये होंगे तो एडलर के मनों विज्ञान में आत्म अस्थापन की प्रविर्ती ही प्रमुख है काम विर्ती नहीं हीनत कुंठा ही मानसिक स्नायविक रोग का मूल कारण है यथार्थ से संगर्ष के कारण व्यक्ति के आत्म अस्थापन को संतुष्टी नहीं मिल पाती और उसमें हीन किसे जैनेद्र कुमार को हिंदी में मनों विश्रीशन वादी उपन्यास का उपन्यास का जनक माना जाता है किसे जैनेद्र को हिंदी में इलाचन जोसी है जयनेद अग्य है यह इसी विचानहारा से प्रभावीत है मनो विसलेशन वादी से लेकिन जयनेदुर को को हिंदी में मनोविस लेशनवादी उपन्यास का जनक माना जाता है लेकिन आपने गोपाल राय को पढ़ा होगा गोपाल राय इलाचंद जोसी को मानते हैं गोपाल राय इलाचंद जोसी को मनों विशले शनवादी उपन्यास का जनक मानते हैं कौन मानता है गोपाल राय कि जबकि सर्व सम्मत रूप से अगर देखा जाए तो जैनेंद्र को मनो विशलेशनवादी उपन्यास का जनक माना जाता है अग्गे का सेखर एक जीवनी जो उपन्यास है जिसमें जो पात्र सेखर है सेखर में काम चेतना के सिध्धानत आपको देखने को मिलेंगे उसके अलावा अग्ये का नदी के दियूप है कौन सा है नदी के दियूप आपको पता होगा नदी के दियूप व्यक्तिवादी जीवन दर्शन है नदी के द्यूप अग्गे का जो है वो व्यक्तिवादी जीवन दर्सन है उन्होंने मध्यम वर्गिये कुंठित जीवन के प्रतिक के रूप में नदी के द्यूप की कलपना की है वही अपने अपने अजनबी भैसे खर एक जीवनी नदी के द्यूप और अपने अजनबी जो तो अपने अपने अजनभी है उसमें संत्रास आपको देखने को मिलेगा अकेलापन आपको देखने को मिलेगा वेगानगी आपको देखने को मिलेगी वेगाना समझते होंगे वेगाना से बना वेगानगी मृत्वोध अजनभी पन यह सम अपने अपने अजनभी में आपको देखा अब उसके बाद के बात कर लेते हैं जैनेंद्र कुमार की जैनेंद्र का जो उपन्यास है उसमें त्याग पत्र की मिर्डाल को देखिए कि सुनीता उपन्यास की पत्र सुनीता को देखिए उस पर भी मनोविशलेशन वादी विचारधारा का प्रभाव है जैनेंद कुमार के जो भी उपन्यास है उन सभी उपन्यासों में आपको यह चीज़ देखने को मिलेगी इलाचन जोसी की अगर बात करें तो इलाचन जोसी के उपन्यासों के पात्र भी इसी विचार्धारा से प्रभावित हैं वैसे इलाचन जोसी का जो पहला उपन्यास था घ्रणा मई याद होगा आप लोगों को पहला उपन्यास उनका कौन सा है इलाचन जोसी का पहला उपन्यास घ्रणा मई है जो 1929 इसवी में प्रकासित हुआ लेकिन ख्याती उनको कब मिली तो ख्याती मिली उनको सन्यासी उपन्यास से जो 1941 इस्वी में प्रकासित हुआ सन्यासी जो 1941 इस्वी में प्रकासित हुआ इनके उपन्यास जो भी है चाहे वो पर्दे की रानी हो प्रेत की छाया हो निर्वासित मुक्ति पत जिपसी जहाज का पंची रितु चक्र भूत का भविस सुबह के भूले कभी की प्रेशी तो किसी भी उपन्यास की बात करें इलाचन जोसी के तो इलाचन जोसी के उपन्यास चेतन और अचेतन मन में छुपी हुई वासनाओं और कुंठाओं इसमें आपको देखने को मिलेगा इनके पात्र किसी ना किसी मनोवज्ञानिक गरंति का सिकार है और इन गरंतियों के कारण हुए असामाजिक कारें में सनलगन हैं जैसे सण्यास के अगर बात करें तो सं विपन्यास में आप देखेंगे आत मिहिंता की गरंति आपको मिलेगी प्रेत और छाया इलाचन जोसी की का जो उपन्यास है प्रेत और छाया प्रेत और छाया में डीपस ग्रंथी आपको मिलेगी परदे की राणी इलाचन जोसी का जो उपन्यास है परदे की राणी परदे की राणी अपर देखेंगे तो मानिक कुणठावों से ग्रस्त दिखाया गया है मा सिक खुन हों से ग्रस्त colum दिखाया गया है इलाचन जो जोसी की यह ग्रचना है आप corpses को पता है या नहीं पता है साहित कि चिंतन साहित चिंतन अगर नहीं पता है तो लिख लिए साहित चिंतन इलाचन जोसी की जो रचना है साहित चिंतन इस पर फ्रायड और एडलर का प्रभाव असपस्ट रूप से देखने को मिलता है साहित चिंतन पर इलाचन जोसी ने कहा है इलाचन जोसी का एक कथन आप लिख सकते हैं इलाचन जोसी ने कहा कि साहित का मूल उद्देश साहित का मूल उद्देश चरम सौंदर की अभिव्यक्ति साहित का मूल उद्देश लिख रहे ना आप लोग साहित का मूल उद्देश चरम सौंदर की अभिव्यक्ति के माध्यम से चरम सौंदर की अभिव्यक्ति के माध्यम से जीवन सक्ति प्रदान करना है चरम सौंदर की अभिव्यक्ति के माध्यम से जीवन सक्ति प्रदान करना है यह इलाचंद जोसी ने कहा है अब उसके बाद जैनेंद्र कुमार की बात कर लेते हैं जिनका मूल नाम आनंदी लाल है इनका पहला कहानी संग्रह फासी था आप उस पर भी देखें मनुविश लेशनवादी सिध्धान्त का परभाव है असोक वाजपी ने जैनेंद्र कुमार को सब्दिके संकोच का कथाक अब परभुत कामना तथा च्छति पूर्त को अपनाते दिखाई देते हैं जबकी काभेचिंतक की के रूप में अग्ये किधाणा इंडर से प्रभावित हैं वही यहाँ पर एक नाम आवर आपको लिखा दें अगर आपके पास कॉपी पेने तो लिख लीजिए द्वारीक प्रसाद के द्वारी का प्रसाद के दो उपन्यास बहुत ही मात्पूर्ण है जिसके बनोवेश्चलवादी प्रभाव आपको देखने को मिलेगा हो सकता है इनका उपन्यास आपको पता हो या ना पता हो मम्मी बिगडेगी यह द्वारी का प्रसाद का उपन्यास है मम्मी बिगडेगी और एक लिखे घेरे के बाहर दूसरा लिखे घेरे के बाहर यह दो बहुत ही महत्यपूर उपन्यास है द्वारी का प्रसाद के दो बहुत ही महत्यपूर उपन्यास है जिस पर मनोवेश्चलेशन वादी प्रभाव आपको देखने को मिलेगा वह से द्वारी का प्रसाद ने दो पत्रिकाओं का संपादन भी किया था वो दो पत्रिका कौन सी हैं आप लोगों में से कितने लोगों को पता है जरूर बताईएगा द्वारिका प्रसाद ने दो पत्रिकाओं का संपाधन किया था वो दो पत्रिकाओं कौन सी हैं आप लोगों में से कितने लोगों को पता है जरूर बताईएगा चले एक मैं बता देता हूं दूसरा आप बताईएगा नर नारी द्वारिका प्रसाद की पहली पत्रिका मैंने आपको बता दिया नर नारी नर नारी नर नारी पहली पत्रिका दूसरी का नाम आपको बताना है पहला है नर नारी दूसरा आपको बताना है कि बताएंगे चले मैं बता देता हूं लेकिन कमेंट करके जुरू बताएगा कि क्या आपको पता था या नहीं पता था बताने से पहले दूसरा है हमारा मन पहला है नर नारी पहला है नर नारी और दूसरा है हमारा मन दूसरा है हमारा मन इन दो पत्रिकाओं का संपादन भी द्वारी का प्रसाद ने किया था तो इसे भी आप लोग ध्यान न कियेगा बाकि डॉक्टर नगेंद के बारे में मैंने आपको बताया कि उनकी रचना कावे में बिमे में प्रमुख कामना के सिध्धांत का प्रभाव देखने को मिलेगा डॉक्टर देवराज की रचना जो पति की खोज है अजय की डाइरी है मैं और आप इन रचनाओं पर भी मनोविश्रेशन वादी सिध्धांत का प्रभाव देखने को मिलेगा मनोहर स्याम जोसी की रचना जो हमजाद है हमजाद पर भी मनोविश्रेशन सिध्धान्त का परभाव आपको देखने को मिलेगा तो लेक्चर आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा आपके कमेंट का इंतिजार रहता है बाकी कल अस्तित्त वाद कराएंगे मार्क सौध हो गया कल आज मनविश्लेशनवाद हो गया तो अस्तित्त वाद करा कर फिर मनव अस्तित्त वादय पर दोनों पर आधारित क्यालроб करो आज इस चीज़ान सु эта रखतीते थे है तो हम लोग भी लेंगे कल लाइब काक्षा में बाकी दोपहर में आपको अस्तित्वाद कप पर आधारिक वीडियो लेक्षर मिलेगा